यार ग्रामर पोर्शन से तुम्हारे 16 मार्क्स के क्वेश्चन बनने वाले हैं और तुम्हें अब तक रस के स्थायी भाव तक याद नहीं है। और Course B वाले मुहावरे इजी जानकर नेग्लेक्ट कर रहे हो, CBSE वाले इजी पेपर बनाने के नाम पर कॉमन मुहावरों से क्वेश्चन पूछ देंगे और तुम्हारा नंबर वहीं कट जाएगा। यार इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारा हिंदी चाहे जैसा भी प्रिपेयर हो रखा हो, अगले दो से तीन घंटे में तुम्हारा complete A to Z revision के साथ कंप्लीट हो जाएगा। बस इस वीडियो को ध्यान से देखना। इस वीडियो में तुम लोगों को बहुत ही कम मटेरियल्स मिलने वाले हैं और कुछ ट्रिक्स तुम लोगों को इस वीडियो से मिलेंगी जिससे तुम्हारे हिंदी में चाहे जितना भी हार्ड क्वेश्चन साइंस की तरह बना दें फिर भी फुल मार्क्स जरूर आएंगे। CBSE के सैंपल पेपर को उठाकर देख लो, काव्य पोर्शन से तुम्हारे ज्यादातर क्वेश्चन भाव से आएंगे क्योंकि तुम्हारी रीडिंग एबिलिटी का टेस्ट तो अनसीन पैसेज से हो ही जा रहा है, लेकिन तुमने वही छोड़ रखा है। यार तुम्हारा हिंदी TERM 1, चाहे तुम Course A ले रखे हो या फिर Course B, तुम्हारे एडमिट कार्ड पर लिखा होगा कि तुम्हारा Course A है या फिर बी। अब वहां से जाकर देख लेना, इसमें कंफ्यूज मत रहो, अभी जाकर देखो। उसमें तुम्हारे यार तीन टाइप के क्वेश्चन रहेंगे दोनों कोर्सेज के लिए। चैप्टर बेस्ड क्वेश्चंस पहले टाइप के ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे, दूसरे टाइप के क्वेश्चन आएंगे यार तुम्हारे ग्रामर बेस्ड। दोनों कोर्सेज में तुम्हारे चार ग्रामर के टॉपिक दे रखे हैं, अभी मैं तुम लोग को दिखाता हूं कि वो कौन कौन से टॉपिक हैं। तीसरा है यार अनसीन पैसेज, इससे तुम्हारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। यार एक बहुत ही प्यारी सी पीडीएफ बनाई है तुम्हारे सिलेबस की, जिसमें तुम्हें Course A और Course B दोनों का प्रॉपर सिलेबस मिल जा रहा है, TERM 1 और टर्म टू दोनों का। अब देख लेते हैं इसके अकॉर्डिंग तुम्हारे कितने मार्क्स के क्वेश्चन किस किस चैप्टर से आने वाले हैं। तो देखो यार तुम्हारे पोर्शन में जो पढ़ने वाला पोर्शन है, जो तुम्हारे बुक में जितने चैप्टर्स हैं उनसे कुल मिला के क्वेश्चन सिर्फ 14 मार्क्स के ही आने वाले हैं। बाकी ग्रामर के जैसा मैंने तुम लोग को बताया 16 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और अनसीन पैसेज से तुम्हारे 10 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, दो अनसीन पैसेज आने वाले हैं। अब यार एक एक करके देखते हैं कि तुम अपने लिटरेचर सेक्शन को कैसे कंप्लीट करोगे, फिर ग्रामर पोर्शन कैसे कंप्लीट करोगे और अनसीन पैसेज जिसका तुम्हें कुछ अंदाजा ही नहीं है क्या करना है उसके लिए कैसे अपना प्रिपरेशन करोगे। तो यार सबसे पहले बात करते हैं लिटरेचर सेक्शन का, मतलब तुम्हारे चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे उनकी प्रिपरेशन कैसे करें। अब मुझे पता है कि साल भर बंक मार रखे हो तुम लोग, कॉपी बनाना तो बहुत दूर की बात है, इसी वजह से यार बहुत प्यार से तुम्हारे लिए Revision Sheet बनाई गई है दोनों कोर्सेज के लिए, Course A Course B, जिसमें भी हो जाकर डिस्क्रिप्शन से पहले अपना डाउनलोड करो और उस Revision Sheet से तुम अपने चैप्टर बाय चैप्टर अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो। यार या तो एक चैप्टर तुम बहुत पहले पढ़ के छोड़ रखे हो या फिर अब तक पढ़े ही नहीं हो। उस Revision Sheet में तुम लोग को एक एक चैप्टर का प्रॉपर समरी, जो तुम लोग चाहते हो कि काश मुझे कोई समरी बता देता, मुझे पता चल जाता, जिससे कोई भी पॉइंट मिस ना होता मेरा, तो ऐसे टाइप का तुम लोग को प्रॉपर समरी मिल जाएगी दो तीन पैराग्राफ में। उसको पढ़ने के बाद तुम्हारे सारे पॉइंट्स रिवाइज हो जाएंगे उस चैप्टर से रिलेटेड, और साथ में तुम लोगों को लेखक से रिलेटेड अगर कोई इंफॉर्मेशन दे दी गई है वो भी तुम लोगों को मिल जाएगी।
सो अगर तुमने वो चैप्टर पहले पढ़ रखा है, कहीं से सुन रखा है, तो तुम लोग Revision Sheet से तुरंत अपने चैप्टर को रिवाइज कर लो। पांच से दस मिनट यार एक चैप्टर मैक्सिमम तुम लोगों को लगने वाला है रिवाइज करने में। लेकिन अगर तुम लोगों ने अब तक कुछ पढ़ ही नहीं रखा है, उसके लिए यार तुम लोग यूट्यूब पर कोई वीडियोस देख सकते हो। वीडियोस वगैरह में तुम लोगों को भाव वगैरह अच्छे से पता चल जाएंगे, या फिर अगर एनसीईआरटी वगैरह की कभी रीडिंग मार रखे हो तो उसको एक बार रिवाइज कर सकते हो। Course A Course B दोनों के रिवीजन मटेरियल तुम लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाकर तुरंत डाउनलोड करो। सो, इससे तुम अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन इसके बाद तुम्हें जरूरत पड़ेगी अच्छे अच्छे Most Important MCQ question की, जैसे कि तुम लोग को पता चले कि चैप्टर से आखिर क्वेश्चन बनेगा कैसे। सो, उसके लिए यार तुम्हारी proper chapter by chapter MCQ questions अच्छे वाले प्रिपेयर हो रहे हैं और वो जल्दी ही तुम लोगों को मिल जाएंगे। सो, बस थोड़ा सा इंतजार करो, तुम्हारा लिटरेचर सेक्शन के जो एमसीक्यूज हैं वो तुरंत बन जाएंगे, उसकी चिंता मत करो। सबसे पहले अपना चैप्टर कंप्लीट कर लो अगर अब तक नहीं किया है, और अगर कर लिए हो तो Revision Sheet डाउनलोड करो। और सारे कंटेंट तुमको टाइम से मिले इसके लिए सब्सक्राइब कर लो, वरना एग्जाम के आखिरी दिन तुम लोग को रिकमेंडेशन में आएगा और पछताओगे तुम लोग कि पहले क्यों नहीं मिला। सो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन वगैरह जो दबाते हो वो दबा लो। अब आते हैं यार हम लोग अपने ग्रामर पोर्शन पे। तो तुम्हारे Course A में रचना के आधार पर वाक्य के भेद, वाच्य, पद परिचय और रस आ रहा है। ये सब चार चार मार्क्स के रहेंगे। पांच पांच क्वेश्चन तुम लोगों को एक एक टॉपिक से रहेगा, एक एक क्वेश्चन तुम लोग हर टॉपिक से स्किप कर सकोगे। ऐसे ही Course B के भी चार टॉपिक्स हैं। अब यार दोनों कोर्सेज के लिए तुम लोगों को बहुत ही प्यार से ग्रामर के लिए Revision Sheet बनाई है। ऐसी शीट तुम लोगों को शायद ही कहीं मिले। इसमें यार तुम्हारा एक एक टॉपिक एकदम अच्छे से एग्जाम्पल्स के साथ, डेफिनेशंस के साथ दो से तीन पन्नों में अच्छे से कंप्लीट हो गया है। सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक, सभी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स वगैरह ये सब तुम लोगों को उसी Revision Sheet में मिल जाएंगे। तीन से चार पन्ने में तुम्हारा हार्ड से हार्ड ग्रामर वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। बस एक बार रीडिंग मार लेना अच्छे से और सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। यार मुहावरे के लिए तुम्हारी स्पेशल Revision Sheet बनी है, अगर तुम लोग Course B में हो तो मुहावरे वाली शीट जरूर डाउनलोड करना। उसमें तुम्हारे मोस्ट कॉमन 50 मुहावरे एक शीट में करके दे दी गई है अर्थ के साथ में, जिसे कि एक बार रीडिंग मारने से ही तुम्हारा सारा सिलेबस, सारा पोर्शन अच्छे से कंप्लीट हो जाए। और कॉमन मुहावरे से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो तुम लोग फिर बना पाओ। ऐसे ही वाक्य का एक प्रॉपर शीट तुम लोगों को मिल जाएगा जिसमें तीन से चार पेजेस में तुम्हारा अच्छे से पूरा वाक्य कंप्लीट हो गया है। और यार इस चैनल पर तुम लोग को जितने भी मटेरियल्स मिलते हैं उन पर तुम लोग आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो, क्योंकि तुम लोगों को बेस्ट टाइप के मटेरियल्स ही मिलने हैं। अब यार रस और उसके स्थायी भाव नहीं याद हो रहे हैं ना, अब तक कंफ्यूजन आती है, समझ नहीं आ रहा है कैसे याद करें, तो उसके लिए ये चार लाइन याद कर लो। करुण हास्य श्रृंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना, शोक हास रति के उत्साह से भय भी निर्वेद बना। और फिर थर्ड और फोर्थ लाइन है, अद्भुत रौद्र विभत्स के कारण नौरस का सम्मान बना, विस्मय क्रोध की जुगुप्सा से रसों का स्थायी भाव बना। ये चार लाइन यार तुम लोगों ने सुन ली ना, अगर इसको याद कर लेते हो तो रस से रिलेटेड आधे से ज्यादा क्वेश्चंस तुम्हारे तुरंत देखते ही बन जाने वाले हैं। इसमें यार तुम्हारे फर्स्ट लाइन में जितने भी वर्ड हैं वो सब रसों के नाम हैं और सेकंड लाइन के वर्ड्स हैं तुम्हारे उसके स्थायी भाव, जैसे करुण का शोक, हास्य का हास, श्रृंगार का रति, वीर का उत्साह, भयानक का भय, शांत का निर्वेद। ऐसे ही तुम्हारी थर्ड लाइन में रसों के नाम दिए गए हैं और फोर्थ लाइन में तुम्हें स्थायी भाव जस्ट उस वर्ड के नीचे दे दिया गया है, जैसे अद्भुत का तुम्हारा विस्मय होगा, रौद्र का क्रोध होगा और विभत्स का जुगुप्सा होगा। यार इस चार लाइन से तुम्हारा प्रॉपर रस और उनके स्थायी भाव तुम लोगों को याद हो गए। एग्जाम में जाते ही क्वेश्चन पेपर मिलते ही पेंसिल से लिख लेना कहीं, जिससे तुम्हारा रस रटने का टेंशन दूर हो जाए। एंड इसके ऊपर एक बहुत ही गजब का वीडियो आ रहा है तुम्हारे रस के ऊपर, जिसको देखने के बाद तुम्हारा 15 से 20 मिनट में ही पूरा रस, अगर तुमने अब तक कुछ नहीं पढ़ा है, वो एकदम गजब तरीके से क्लियर होने वाला है, क्योंकि इसमें तुम्हारा मूवी सीन, सॉन्ग्स, मीम्स वगैरह से तुम्हारा रस समझाया गया है, इमोजी से रस समझाया गया है, जो तुम लोग को शायद ही आज तक किसी ने समझाया होगा, क्योंकि यार टीचर लोग जो भी पढ़ाते हैं तुम लोग को याद कहाँ रहता है। तुम लोगों को आतंक तरीके से ही पढ़ना है, इसी वजह से एक आतंक वीडियो तुम्हारे लिए बन रहा है, जल्दी तुम लोगों को मिलने वाला है। तो सब्सक्राइब वगैरह नहीं किए हो तो टेंथ का TERM 1 निकलने के बाद जब पछता रहे होगे तब सब्सक्राइब करने का कोई फायदा नहीं रहेगा। अभी कर लो, जिससे कि तुरंत तुरंत वीडियोस तुम लोगों को आए, तुरंत तुरंत तुम लोग देख लो और गजब टाइप के नंबर तुम्हारे आए। बाकी तुम लोग को पता ही है इस चैनल पर तुम लोग को फालतू कंटेंट नहीं मिलता है, बहुत कम वीडियो मिलते हैं, लेकिन जो भी मिलते हैं वो तुम्हारे लिए रहते हैं, जिसकी तुम्हें सबसे ज्यादा जरूरत रहती है वही वीडियोस मिलते हैं। एमसीक्यू सीरीज में जितने भी क्वेश्चंस तुम लोगों को सॉल्व करवाए थे उससे ही रिलेटेड क्वेश्चंस आए। बायोलॉजी में साइंस का तुम अभी भी जाकर एक्सप्लेनेशन और एमसीक्यू सीरीज देखो, क्वेश्चन पेपर के मैक्सिमम क्वेश्चंस तुम्हारे उसी से ही बन जाएंगे। सो यार बहुत क्वालिटी कंटेंट मिलता है, तो सब्सक्राइब करो। एंड रस का वीडियो आ रहा है और साथ में तुम्हारे chapter wise most important MCQ sheet आ रही है, ग्रामर पोर्शन का एक्सप्लेनेशन आ रहे हैं, तो यार सब्सक्राइब करो और वीडियो को चुटपुटिया दोस्त को शेयर करो। बहुत ज्यादा मेहनत लगी है तुम लोग के लिए सारा कंटेंट बनाने में और अभी बहुत ज्यादा मेहनत लगने वाली है। सो चुटपुटिया दोस्तों को शेयर करो। 100 के व्यूज का टारगेट रखते हैं यार इस वीडियो पे, बहुत ज्यादा हाई मैं रख दिया हूं, लेकिन तुम लोग कर सकते हो अगर चाहो तो शेयर करो दबा के और पूरा फैला दो इस वीडियो को। मेहनत भी यार उसी लेवल की की है, तो चुटपुटिया दोस्तों को शेयर करो। अब इसके साथ ये वीडियो बंद करते हैं। Best of luck for your exam. कई सारे वीडियोस आने वाले हैं, तो स्टे ट्यून्ड।